और भी दिखुए है तो पहले इसको बदर लगाया जाता है देख़ों आप लोग चर रहा है यह आवाज आ रहा है और ये एटोमेडिक चलते रहता है ठीक अपने मतलब रूर्म के भाविए चलते जियादा है ज्ञाधा स्पीड थेखो लूग रूख गया घू और जब ये चलिए आधा स्पीड है नहीं चलते रहता है और इसे थे था हो पानी चाली होते रहता है और और जो खाद पानी होता है न ये पानी के सहारे ही इसमें दे दिया जाता है ठीक है और आज इतना बढ़िया मोसम हुआ है न धूब तो हुआ है लेकिन मोसम भी बहुत बढ़िया है अभी आप लोग देख सकते हैं ठीक है अभी पहले इसको ना काटा फिर तकरीबान चर-पाँच दिन सुखने दिया फिर बेचा इसको अभी फिर पानी चर रहा है फिर और यहीं करेगा फिर हर कटाई एशे करेंगा धिक है इसकी कट्टिंग अभी खाद पाणी डालेगा इसमेना मोटर उदर लगाए उकादी में उसका नेक्स बुडियो मनानों ठीक है वह पाणी के साथ ना खाद पाणी डालते रहेगा जब पड़ा हो जाएगा तो फिर यह कटीन होगा और फिर चर्पान दिन सुखेगा फिर विकेगा फिर एसे चालू होएगा और यह बहुत बड़ा एरिया में आप लोग देख सकते ठीक है तो इसका हर कटाई ऐसे ही होता है तकरीब तीस पैटीस दिन में कड़ते रहता है और फिर खाज पानी डाला जाता है फिर होता है कोई ज्यादा आदमी को मेहनत नहीं करना पड़ता है यह एटोमेटिक चलता है भाई साथ आप लोग को इधर साड़ से भी दिखाए तो देख सकते हैं कितना बहत्री पार्क की तरह दिख़ड़ा है बिल्कुली सवादी लोग के घर के ना आक इसी में ना बैट के धुमिलिया मारते हैं उसा मतलब खेलते हैं सब लिए हरा भरा दिखता है तो अच्छा लगता है अपने अधर खे तो धूरिशनों पटाने में बहुत टाइम लगता है मैनत भी लगता है डहर अइसा नहीं तर मयनत नहीं लगता ठीक है अला कि यह सब कराब हो गता है न यह सब जोड़ा दिखत होता है तो जो आदमी जनकार होता है उसी को दिक्कत होता है सब आदमी कर नहीं है वो बोल देगा मेरे को नहीं मालूमत भूछे नहीं सौधी क्या करें पूछे करें अई हो आपको बुड़ियों प्रसंद आयोगा मिलते किसीने प्रफटक लिए जैंप आपको